Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सबकी प्रेगनेंसी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज के video में मैं बात करने वाली हूँ कि जब प्रेगनेंसी को कंसीव करती है गर्भवती महिला तो उसके पेट की शेप को देखकर कैसे घर के बड़े बुजुर्ग आइडिया लगा लेते हैं और आपको बोल देते हैं कि आपने babyboy कंसीव किया है या बेबी गर्ल कंसीव किया है। देखिए, मेरा ये चैनल लिंग में भेदभाव करने के ऊपर बिल्कुल भी नहीं है, ना ही मैं इस चीज़ को बढ़ावा देती हूँ। सिर्फ इस video के थ्रू ना मैं आपसे अपना और अपने व्यूअर्स का एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। बहुत सारे ओल्ड वाइफ्स का कहना है कि जिन महिलाओं के पेट की शेप बहुत ज़्यादा नीचे की ओर झुकी होती है और ओवल शेप में पेट का आकार होता है, उनको babyboy होता है। तो कितनी हद तक ये बात सच है, बिल्कुल बारीकी से इस video में आज मैं आपको समझाऊंगी। तो video को पूरा एंड तक वॉच करिएगा क्योंकि आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस video से। अब नाभि लाइन को भी देखकर, नाभि को भी देखकर आइडिया लगाते हैं और कहा जाता है जिन महिलाओं की नाभि बाहर की ओर होती है, निकली होती है, उनको बेबी गर्ल होती है और जिन महिलाओं की नाभि अंदर की ओर होती है तो उनको babyboy होता है। तो इसका साइंटिफिक रीज़न क्या है, ये कितना सच है? देखिए, जैसे ही महिला कंसीव करती है ना तो धीरे धीरे जब महिला का पेट बाहर आता है, सातवां महीना एक ऐसा दौर होता है कि महिला का पेट बहुत हद तक बाहर आ जाता है, क्योंकि चार से पाँच महीने में बच्चा अच्छे से बड़ा हो जाता है, पूरा बॉडी बन जाती है तीन महीने में और धीरे धीरे पेट बाहर आता है। तो सातवें महीने में पूरा पेट बाहर आ चुका होता है। आठवां नौवां महीना एक ऐसा दौर होता है ना कि पेट बिल्कुल बाहर होता है और पेट के आकार को देखकर बहुत सारे ओल्ड वाइफ्स कहते हैं कि जिनका ऊपर की ओर उठा है उनको गर्ल है, जिनको नीचे की ओर झुका है उनको babyboy है। तो पहले मैं क्लियर करती हूँ नाभि को कितनी हद तक नाभि वाली बात सच है। अब जिन महिलाओं की नाभि पहले भी आपने देखा होगा प्रेगनेंसी से पहले बहुत सारी महिलाओं की नाभि ना बाहर की ओर होती है, तो जब आप प्रेगनेंसी को कंसीव करोगे पेट तो वही रहेगा ना आपका, पेट तो नहीं बदलने वाला, पेट के अंदर सिर्फ बच्चा है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा, नाभि अगर आपकी पहले से ही बाहर की ओर है तो प्रेगनेंसी में भी वो बाहर की ओर ही निकलेगी। तो इससे लड़का लड़की हम नहीं पहचान सकते कि लड़का है या लड़की। अब जिन महिलाओं की नाभि पहले ही अंदर है प्रेगनेंसी से पहले और वो कंसीव करती हैं तो नाभि उनकी अंदर की ओर ही रहेगी, बाहर से कहाँ निकलेगी, बाहर तो नहीं निकलेगी। तो ये एक बहुत ही ईजी है लॉजिक, आप खुद सोचो, नाभि जिनकी अंदर की ओर है प्रेगनेंसी में वो खुद बाहर कैसे आ सकती है, नहीं आ सकती। अगर नाभि पहले ही आपकी बाहर की ओर है तो प्रेगनेंसी में ऑब्वियसली बात है बच्चा बड़ा होगा धीरे धीरे तो नाभि भी बाहर की ओर ही आएगी। तो इससे हम लड़का लड़की नहीं पहचान सकते, वो तो प्रेगनेंसी से पहले ही आपकी नाभि बाहर है तो नाभि बाहर ही रहेगी, इसमें लड़का लड़की में कोई भी लिंक नहीं है। दूसरा जो बोला जाता है पेट की शेप को देखकर, देखिए बच्चा ना दो ही डायरेक्शन में ज़्यादा रहता है, लेफ्ट या राइट या सेंटर में, ठीक है। अब बच्चा जिस शेप में रहता है पेट की शेप उसी तरीके से बनती है। आपने देखा होगा नौवां महीना एक ऐसा महीना होता है कि बच्चा धीरे धीरे हेड डाउन करता है, ठीक है। हेड डाउन करता है तो ऑब्वियसली बात है जब बच्चे का हेड डाउन होता है धीरे धीरे तो पेट का आकार भी नीचे की ओर झुका होता है। नौवां महीना एक ऐसा दौर है कि बहुत सारी महिलाओं को देखा होगा आपने और नोटिस भी किया होगा कि झुका हुआ उनका पेट लगता है, क्योंकि पूरा बच्चा बाहर की ओर निकल चुका होता है, या निकल चुका मतलब कि पेट बाहर की ओर निकल चुका होता है बिल्कुल प्रॉपरली, और एक शेप नज़र आती है, या तो ओवल या तो फुटबॉल या तो राउंड शेप में, है ना। खुद ही नोटिस किया होगा वो क्यों नज़र आती है, क्योंकि नौवां महीना एक ऐसा महीना होता है कि बच्चा धीरे धीरे जब हेड डाउन करता है तो उसकी शेप नीचे की ओर झुकी नज़र आती है। तो वो सभी महिला की हो जाती है, चाहे लड़का हो या लड़की हो। नौवां महीना कैसा दौर है, अब बच्चे की जिस तरीके से शेप होगी ना उस तरीके का ही पेट होगा। इससे हम कोई भी आइडिया नहीं लगा सकते कि लड़का है या लड़की। बहुत सारी महिलाओं का देखा गया है कि उनका पेट ऊपर की ओर उभरा है और उनको भी लड़का हुआ है। मेरी दोनों प्रेगनेंसी बहुत डिफरेंट थी। पहली प्रेगनेंसी में पेट मेरा झुका हुआ था और मुझे babyboy हुआ। दूसरी प्रेगनेंसी में मेरा पेट ऊपर की ओर उठा हुआ था, दूसरी प्रेगनेंसी में भी मुझे babyboy हुआ। तो इससे हम कोई भी आइडिया नहीं लगा सकते कि लड़का है या लड़की। सिर्फ ये लोगों की हमारी ही बनाई बातें हैं। कई कई महिलाओं के साथ वो बातें सटीक हो जाती है तो उन्हें भरोसा हो जाता है उस चीज़ पे, कईयों के साथ सटीक नहीं होती। तो सिर्फ ये हार्मोन्स का खेल है, बाकी कुछ नहीं, और लोगों की बनाई हुई बातें हैं। तो इन सब बातों में आके अपनी प्रेगनेंसी को वेस्ट मत करो, कोई टेंशन या बिल्कुल भी घबराओ मत। इस video को ना नेगेटिव तरीके से मत लेना, सिर्फ इंजॉयली लीजिएगा, क्योंकि मैंने आपको बिल्कुल बारीकी से समझा दिया है कि एक्चुअल में लॉजिक क्या होता है। अब बहुत सारी ओल्ड वाइफ्स का कहना है नाभि लाइन अगर बिल्कुल सीधी होती है प्रेगनेंसी में तो उनको babyboy होता है, वहीं अगर नाभि लाइन आपकी थोड़ी सी टेढ़ी है तो उनको बेबी गर्ल होती है। तो इस बात पर भी कितनी हद तक सच है मैं भी ये क्लियर करती हूँ। देखिए, प्रेगनेंसी से पहले भी आपने देखा होगा कि हमारी एक हल्की सी लाइन होती है, हल्की सी लेयर दिखी दिखती होती है। अगर वो प्रेगनेंसी से पहले सीधी है तो प्रेगनेंसी में भी वो सीधी ही होगी, ठीक है। अगर प्रेगनेंसी से पहले ही वो टेढ़ी है तो प्रेगनेंसी में भी वो लाइन टेढ़ी होगी। बस प्रेगनेंसी में क्या होता है, हमारे अंदर मेलानिन नाम का हार्मोन बढ़ जाता है, कई महिलाओं में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है वो हार्मोन। तो उससे क्या होता है, हमारी जो वो लाइन है ना वो डार्क हो जाती है, ब्राउन कलर की, तो वो ज़्यादा डार्क दिखती है। तो हम ना उस उस टाइम पे आइडिया लगा लेते हैं वो कब डार्क होती है। सातवां आठवां महीना एक ऐसा महीना होता है ना कि हार्मोन्स हमारे इन इनबैलेंस हो जाते हैं, कभी अप कभी डाउन। तो जिसमें जिस महिलाओं में मेलानिन नाम का हार्मोन बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाता है उनकी लाइन बहुत ज़्यादा डार्क हो जाती है। तो अब हम आइडिया लगा लेते हैं कि उनको लड़का होगा या लड़की। तो सिर्फ ये ओल्ड वाइफ्स ही हैं, देखा होगा हमारे एल्बो भी जो होती है हमारी को ये कूहनी, ये भी हमारी काली होती है, हमारे जो घुटने होते हैं वो भी काले होते हैं, हमारे जो स्तनों के निप्पल्स होते हैं वो भी काले होते हैं। तो सिर्फ वो मेलानिन नाम के हार्मोन्स के कारण है कि वो हार्मोन्स की मात्रा बढ़ जाती है तो वो निप्पल्स काले हो जाते हैं। साउथ के लोग काले क्यों होते हैं? इसलिए क्योंकि उनके अंदर मेलानिन नाम के हार्मोन बहुत ज़्यादा होते हैं, इस करके उनका रंग काला होता है। समझ गए आपकी एक्चुअल में नाभि लाइन हमें काली प्रेगनेंसी में क्यों दिखती है? क्योंकि हमारे हार्मोन बहुत ज़्यादा चेंज हो रहे होते हैं और उसी में एक मेलानिन नाम का हार्मोन होता है जिसकी मात्रा हमारे शरीर में ज़्यादा होती है और हमारा जो जो लाइन होती है ना वो डार्क हो जाती है।
लाइन तो हमारी पहले भी होती है, प्रेगनेंसी से पहले आप चाहे देख सकते हो, अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है और ये वीडियो देख रहे हो, हल्की सी लाइन ज़रूर होती है, बिल्कुल बहुत लाइट सी, बस वो प्रेगनेंसी में ज़्यादा डार्क हो जाती है हमारे हार्मोन्स करके। और कईयों की डार्क नहीं भी होती है तो क्या उनको बच्चे नहीं होते? बच्चे होते हैं, चाहे लड़का हो या लड़की। बहुत सारी महिलाओं को देखा गया नाभि लाइन नहीं पड़ती, उनको भी लड़का हुआ है, और बहुत सारी महिलाओं की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट होती है, उनको भी लड़का हुआ है और उनको भी लड़की हुई है। तो सिर्फ ये एक बनाई हुई बातें, इन बातों में बिल्कुल मत आओ, टाइम वेस्ट मत करो, सिर्फ इस वीडियो को एंजॉय ली लो, क्योंकि ऐसी यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस हैं जिन्हें देखकर बहुत सारी महिलाएं गलत कदम उठा लेती हैं, तो वो एक बहुत गलत धारणा है। इन बातों में आके अपना टाइम वेस्ट मत करो, इंजॉयली वीडियो को लो, अच्छे अच्छे फ्रूट खाओ, हेल्दी रहो और जितना हो सके अपने दिन में 10 से 12 गिलास पानी पियो ताकि आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम ना हो, बॉडी हाइड्रेट रहे। जितनी बॉडी हाइड्रेट रहेगी आप एक्टिव रहेंगे, आपका बच्चा हेल्दी रहेगा और आपको नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो आई होप आपको मेरी वीडियो से बहुत हेल्प मिली होगी, आपको बिल्कुल समझ आ गया होगा कि हम नाभि लाइन या नाभि को देखकर लड़का लड़की नहीं जान सकते कि क्या होगा। जो किस्मत में भगवान ने लिखा है वो गॉड गिफ्ट है, वो आपको मिल ही जाना है। वो आपको अगर लड़का है तो लड़का मिलेगा, लड़की है तो लड़की। हमारा मिशन क्या होना चाहिए कि हम बच्चे को अच्छे एजुकेशन दें, बच्चा हमारा हेल्दी हो और नॉर्मल आपकी डिलीवरी हो, चाहे लड़का हो या लड़की। माँ की गोद में जब बच्चा दिया जाता है ना, वो इतने उस पल में सिमट जाती है ना कि वो भूल जाती है वो लड़का है या लड़की, क्योंकि आज की डेट में लड़की हर वो काम कर सकती है जो एक लड़का कर सकता है। तो इसलिए हमारे संस्कार दिए हुए अच्छे होने चाहिए, पेरेंट्स का यही काम होना चाहिए। लड़का लड़की सोचना, भेदभाव करना, ये एक गलत धारणा है। तो मेरी सोच तो यही है, मैंने इसलिए इस वीडियो में आपको बिल्कुल बारीकी से समझा दिया है। आई होप आपको समझ भी आया हो। चैनल पे नए हैं तो फिर से यही गुजारिश करूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है मुझे। तो चलिए फिर मिलती हूँ किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खूब पानी पिए और आरओ का पानी पिए तो बहुत अच्छा है। Bye bye, take care.